Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका Bihar Police कांस्टेबल का 7 अगस्त का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 7 अगस्त के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Bihar Police कांस्टेबल एग्जाम से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको इस बार क्लियर कर दूं कि इस बार Bihar Police के एग्जाम में हर डिस्ट्रिक्ट में जो है अलग-अलग क्वेश्चन पेपर जो वो सेट किया गया है। और ये जो क्वेश्चन पेपर है ना, ये आपका गया जिला या फिर औरंगाबाद जिले का जो वो क्वेश्चन पेपर है। तो जो भी गया जिले या फिर औरंगाबाद जिले में एग्जाम दिए थे तो आप कंफर्म करके बताइएगा कि ये किस गया जिले का, अ, क्वेश्चन पेपर है या फिर औरंगाबाद जिले का जो है ये क्वेश्चन पेपर है। लेकिन इन दोनों डिस्ट्रिक्ट में ही से जो है आपका 100% Bihar Police का जो है ये क्वेश्चन पेपर है। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था, 1980 के दशक के प्रारंभ में सर्वोच्च न्यायालय ने जो है न्याय तक पहुंच बढ़ाने के लिए जो है कौन सा तंत्र जो वो तैयार किया था। तो देखिए, 1980 के दशक की शुरुआत में जो है सुप्रीम कोर्ट ने न्याय तक पहुंच बढ़ाने के लिए जो है ये जनहित याचिका या फिर पीआईएल यानी पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन जो वो तैयार किया गया था। तो ऑप्शन सी जनहित याचिका आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए, मैं आपको बता दूं कि इस याचिका के तहत जो है किसी भी व्यक्ति या संगठन को जो है उन लोगों की ओर से उच्च न्यायालय या फिर सर्वोच्च न्यायालय में जो है जनहित याचिका दायर करने की अनुमति दी जाती थी जिनके अधिकारों का जो वो उल्लंघन किया जा रहा था। तो ये जनहित याचिका आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि किसी भी देश में कानून बनाने का जो अंतिम अधिकार होता है ना, ये किसके पास होता है। तो देखिए, किसी भी देश में कानून बनाने का जो अंतिम अधिकार है ना, ये संसद के पास होता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वार्षिक वित्तीय विवरण संसद के दोनों सदनों के समक्ष जो है ये कौन रखता है। तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि अनुच्छेद 112 में आपका ये कहा गया है कि वार्षिक वित्तीय विवरण राष्ट्रपति द्वारा जो है संसद के दोनों सदनों के समक्ष जो है वो रखा जाता है। तो ये किसके द्वारा रखा जाता है? तो ये आपका राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो रखा जाता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि सर्वोच्च न्यायालय के मौलिक क्षेत्राधिकार में जो है इनमें से कौन सा जो वो शामिल है। तो देखिए, संघ व राज्यों के बीच तथा राज्यों व राज्यों के बीच विवादों का जो निपटारा है ना, ये सर्वोच्च न्यायालय के जो है मौलिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। और ये जो आपका संघ व राज्यों के बीच तथा राज्यों के राज्यों के बीच जो विवादों का निपटारा है ना, ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? तो ये आपका आर्टिकल 131 में जो है वो कहा गया है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सोवा रिग्पा ये जो है क्या है। तो देखिए, सोवा रिग्पा की बात कर ले तो ये जो आपका हिमालय की पारंपरिक दवा पद्धति है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा मार्च 2024 में जो है देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का जो उद्घाटन है ना, ये कहाँ पर किया गया है? तो देखिए इसका जो उद्घाटन है ये आपका कोलकाता में जो वो किया गया है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि गोलकीपर के रूप में प्रदर्शन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार जो वो दिया जाता है? तो बहुत सारे बच्चे जो इसका आंसर जो है हॉकी इंडिया ध्यानचंद पुरस्कार मार के आ गए होंगे। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका गलत आंसर हो जाएगा, क्योंकि गोलकीपर के रूप में प्रदर्शन के लिए जो है आपका हॉकी इंडिया बलजीत सिंह पुरस्कार जो वो दिया जाता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। और हॉकी के गोलकीपर वर्तमान में भारत के कौन है? तो इनका नाम आपको ध्यान में रखना है, पी आर श्रीजेश जो है वर्तमान में भारतीय हॉकी टीम के जो है ये गोलकीपर हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which of the following is not a geostationary satellite, यानी निम्नलिखित में से कौन सा जो है भू अस्थायी उपग्रह नहीं है। तो देखिए जी सेट, इसके अलावा एड्यूसेट और हैमसेट, ये सभी जो आपके जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है। लेकिन ये जो आपका जुगनू है ना, ये आपका जियो स्टेशनरी सैटेलाइट नहीं है, इसे जो आपका इसरो के द्वारा जो वो आपका नियंत्रित जो वो किया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सामा चकेवा बिहार का जो एक त्यौहार है, और ये जो आपका सामा चकेवा जो त्यौहार है ना, ये किस रिश्ते को जो वो समर्पित है। तो देखिए ये जो आपका सामा चकेवा जो त्यौहार है ये आपका बिहार राज्य में मनाया जाता है, और ये जो आपका भाई और बहन के प्यार का जो वो समर्पित है। तो भाई और बहन, ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा बात कर रहे हैं ये जो आपका सामा चकेवा त्यौहार है ये कितने दिनों तक जो है मनाया जाता है, तो ये आपका सात दिनों तक जो है वो मनाया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि ताजमहल के जो है वास्तुकार कौन थे। तो देखिए ताजमहल के जो वास्तुकार थे ना, ये आपके उस्ताद अहमद लाहौरी थे। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि बिंबिसार का प्रसिद्ध राजवैद्य जीवक जो था ये कहाँ का निवासी था। तो देखिए जीवक की बात कर ले तो ये आपका भारतीय राजा बिंबिसार द्वारा जो इसे नियुक्त किया गया था, और ये जो आपका बुद्ध के निजी चिकित्सक भी थे, और ये जो आपका ये जो आपके जीवक थे ना, ये आपके कहाँ के जो है वो निवासी थे। तो ये जो आपका राजगिरी, जिसका वर्तमान में जो नाम है वो आपका राजगिरी है, ये जो आपका राजगिरी वर्तमान में जो नाम है वो आपका राजगीर है। तो ये जो आपका राजगिरी में जो वो रहता था, तो ऑप्शन डी राजगिरी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए क्वेश्चन 12 से 14 तक जो आपके हिंदी के जो है गद्यांश पूछे गए थे, तो देखिए इस पूरे गद्यांश को जो आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, मैं जूम भी कर देता हूँ। और क्वेश्चन नंबर 12 और 14 जो है आप अपने से ही जो है वो सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि जिनका भी आगे शिफ्टों में एग्जाम है तो आप इसे जो वो सॉल्व जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि राज्य में विधान परिषद की सदस्य संख्या के विषय में जो है संवैधानिक प्रावधान जो है वो क्या है। तो देखिए राज्य के विधान परिषद में, राज्य के विधानसभा में जो है सदस्यों की जो कुल संख्या है ना वो आपका एक तिहाई या फिर किसी भी कारणों से जो है 40 सदस्यों जो से जो वो सदस्य जो वो कम नहीं हो सकते हैं। तो राज्य के विधानसभा की सदस्य संख्या की एक बटा तीन जो है अधिक नहीं होंगे। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में जो है आपके छह भारतीय राज्यों में जो है आपके द्विसदनीय संरचना यानी विधान परिषद है, और वो छह राज्य कौन-कौन से हैं? तो पहला आपका आंध्र प्रदेश, सेकंड आपका उत्तर प्रदेश, बिहार, इसके अलावा महाराष्ट्र, कर्नाटका और तेलंगाना, ये छह राज्यों में जो आपके विधान परिषद हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संविधान सभा के जो है चुनाव कब हुए थे? तो देखिए संविधान सभा के जो चुनाव है ना, ये आपके जुलाई 1946 में हुए थे। तो जुलाई 1946 ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। लेकिन अगर पूछ ले कि किस योजना के तहत हुआ था, तो देखिए इसका जो गठन है ना, ये आपका कैबिनेट मिशन 1946 योजना के तहत जो वो किया गया था। और अगर पूछा जाए कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी, तो ये आपका दिसंबर 1946 में हुआ था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को जो है पद से कौन हटाता है? तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय व उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को जो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा जो है इनके पद से जो वो हटाया जा सकता है। तो ऑप्शन बी राष्ट्रपति आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है पोप की आवाज़ करते हुए जो है वो जलता है। तो देखिए ये जो आपका हाइड्रोजन गैस है ना, ये आपका पोप की आवाज़ करते हुए जो है वो जलता है। तो ऑप्शन ए हाइड्रोजन गैस आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि अंडे की जर्दी कोलाइड का जो ये कौन सा प्रकार है? तो देखिए अंडे का जो सफ़ेद भाग होता है ना, वो आपका एक फोम का उदाहरण है। तो ऑप्शन बी फोम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि एटॉमिक सिंबल जो है आयरन का पूछा गया था। तो देखिए आयरन का जो परमाणु प्रतीक होता है ना, वो आपका Fe होता है। तो Fe option C आपका करेक्ट आंसर होगा। और इसका अगर परमाणु संख्या पूछा जाए यानी एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो देखिए आयरन का जो एटॉमिक नंबर है ना, ये आपका 26 होता है। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि जल में ऑक्सीजन परमाणु की जो है संकरण अवस्था जो वो क्या है। तो देखिए जल में ऑक्सीजन परमाणु की जो संकरण अवस्था है ना, ये आपका sp3 है। यानी इसका मतलब यह है कि जल में ऑक्सीजन परमाणु जो है एक आपका 2s और तीन 2p कक्षकों को मिलाकर जो है चार संकर कक्षक जो वो बनाता है। तो ऑप्शन सी sp3 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि यूरोप के स्केच रिपोर्ताज के जो है लेखक कौन है। तो देखिए रिपोर्ताज के जो लेखक है ना, ये आपके राम कुमार है। लेकिन क्वेश्चन में आपका ऑप्शन बी में आपका राजकुमार दिया गया है, तो हो सकता है कि यहाँ पे आपको बोनस जो है अंक मिल जाए, लेकिन राजकुमार या फिर राम कुमार ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि सूची एक को जो है सूची दो से जो आपको मिलान करना था, जहां पर सूची एक में जो आपका मुहावरा दिया गया था और सूची दो में जो है उसका अर्थ जो है वो दिया गया था। तो पहला आपका दिया गया था कि छाती पर मूंग दलना, मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो देखिए छाती पर मूंग दलना, इसका जो मुहावरे का अर्थ होता है ना, वो साथ रहकर परेशान करना होता है।
इसके अलावा अगर दूसरे ऑप्शन पर देखें तो छाती पर पत्थर रखना, इसका मुहावरे का जो सही अर्थ होता है ना वो आपका क्या हो जाता है, तो ये आपका धैर्यपूर्वक कष्ट सहना, इसका जो वो सही मुहावरा होता है। छाती पर सांप लौटना, इसका जो मुहावरे का अर्थ होता है वो आपका ईर्ष्या करना होता है। छाती ठोकना, इसका जो अर्थ होता है ना वो कठिन कार्य हेतु प्रतिज्ञा करना होता है। तो पहले का जो है ऑप्शन चार हो जाएगा, उसके बाद दूसरे का जो आपका सही ऑप्शन होगा वो आपका वन हो जाएगा और तीसरे का आपका थ्री ही होगा। छाती ठोकना, ये जो आपका ऑप्शन टू चला जाएगा। तो यानी फोर वन थ्री टू ये जो है किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ये आपका ऑप्शन सी में दिया गया है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिर हिंदी से आया था, जिसमें समास विग्रह जो है वो सही नहीं कौन सा दिया गया आपको बताना था। तो देखिए अगर सबसे पहले देखें तो राज्यसभा, राजा के लिए सभा, गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु दक्षिणा में गुरु के लिए दक्षिणा, ये जो आपका सही समास विग्रह होता है। ऋण मुक्त में जो आपका सही समास विग्रह होता है वो आपका ऋण से मुक्त होता है, तो ये भी आपका सही दिया गया है। सेना नायक में जो आपका सही समास विग्रह होता है वो आपका सेना का नायक होता है। तो देखिए ये जो आपका राज्यसभा, राजा के लिए सभा दिया गया ना, ये जो आपका सही समास विग्रह नहीं दिया गया है, क्योंकि राज्यसभा का जो सही समा, राज्यसभा का जो आपका सही समास विग्रह होता है ना वो राजा की सभा होता है, ना कि राजा के लिए सभा होता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए ये जो आपका राज्यसभा है ये कौन सा समास है, तो ये आपका तत्पुरुष समास है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि किसने जो है कोशिका में स्थित तरल जैविक पदार्थ को जो है जीव द्रव्य का नाम जो है वो दिया था। तो देखिए जीव द्रव्य जो शब्द है ना ये आपका अठारह सौ उनचालीस में जो है जेई पुरकिंजे के द्वारा जो है इसका जो वो दिया गया था। तो ऑप्शन ए जेई पुरकिंजे आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका जीव द्रव्य जो शब्द है ना एक आपका कोशिका का जीवित पदार्थ है जो एक प्लाज्मा झिल्ली से जो वो घिरा हुआ होता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा सरल अस्थायी ऊतक पादप भागों को जो है यांत्रिक शक्ति जो वो प्रदान करता है। तो देखिए ये जो आपका कोलेनकाइमा होता है ना ये आपका सिंपल परमानेंट टिश्यू होता है जो कि आपका प्लांट को जो है ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ यानी जो आपका यांत्रिक शक्ति जो वो प्रदान करता है। तो ऑप्शन सी कोलेनकाइमा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अब बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे कि सर स्क्लेरेन्काइमा क्यों नहीं होगा, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि स्क्लेरेन्काइमा जो है एक साधारण अस्थायी है, लेकिन ये जो आपका मृत यांत्रिक ऊतक का जो है उदाहरण है, ना कि आपका जो है मैकेनिकल स्ट्रेंथ का उदाहरण है। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगा उनका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हरी पत्तियां जो है भो, भोजन पदार्थ को जो है ये किस रूप में संग्रहित करती है, तो ये आपका स्टार्च के फॉर्म में जो वो संग्रहित करता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि मई इकतीस मई 2024 को जो है संयुक्त राष्ट्र अकादमी प्रभाव के सदस्य ये जो है कितने संस्थान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मई इकतीस मई 2024 को जो है संयुक्त राष्ट्र अकादमिक प्रभाव के सदस्य जो है ये कितने संस्थान हैं? तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 31 मई 2024 को ये जो आपका यूनाइटेड नेशन एकेडमिक इम्पैक्ट यानी यूएनएआई के जो है आपके जो 1600 से अधिक जो आपके संस्थान जो वो सदस्य हैं। तो सोलह सौ आपके दो ऑप्शन में दिया गया है, तो एग्जैक्ट डाटा मुझे नहीं पता, लेकिन ऑप्शन सी या डी में से जिन जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि ये तो आपका दोनों ऑप्शन ए और ऑप्शन बी तो आपका नहीं होगा। ऑप्शन सी या डी में से जिसको भी एक्यूरेट आंसर पता है आप कमेंट करके जो वो जरूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि सूचना का अधिकार अधिनियम ये जो है कब पारित हुआ था? तो देखिए सूचना का जो अधिकार अधिनियम है ना ये आपका 2005 में पारित हुआ था, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा निम्न में से किस वर्ष को जो है अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष जो है ये घोषित किया गया है? तो देखिए वर्ष 2023 को जो है ये आपका संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो है अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज वर्ष जो है वो घोषित किया गया है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि which is absent in almost all plant cells, यानी लगभग सभी पादप कोशिकाओं में जो है कौन सा अनुपस्थित होता है? तो देखिए सभी पादप कोशिकाओं में जो ये आपका सेंट्रियोल यानी जो तारकाय होता है ना ये आपका एब्सेंट रहता है, तो ऑप्शन बी तारकाय आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि प्लाज्मोडियम में किस प्रकार का जो वो जनन होता है? तो देखिए प्लाज्मोडियम प्लाज्मोडियम में जो है ये आपका बहुविभाजन होता है, तो ऑप्शन बी बहुविभाजन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि हाइड्रा में मुकुलन की प्रक्रिया जो है संतानों में अनुवांशिक स्थिरता ये जो है कैसे सुनिश्चित करती है? तो देखिए हाइड्रा में मुकुलों का जो उद्भव होता है ना, मुकुलन का जो उद्भव होता है ये आपके समसूत्री विभाजन से होता है, यानी जो आपका मायोटिक डिवीजन से होता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कुछ सरीसृपों में लिंग निर्धारण जो है पूर्ण रूप से पर्यावरण पर निर्भर करता है, और ये देखा गया कि इनमें जो लिंग निर्धारण जो है ना ये आपके निषेचित अंडे के जो है उष्मायन ताप यानी टेम्परेचर पर जो वो निर्भर करता है, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हिंदी से आता है कि बच्चा खेल रहा है, इस वाक्य में कौन सा काल है? तो देखिए बच्चा खेल रहा है, यहाँ पे जहाँ भी रहा है, रही है, रहा हूँ, ये सब आपका रहेगा ना, तो ये जो आपका अपूर्ण वर्तमान काल का जो ये उदाहरण हो जाएगा, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि स्वागत शब्द में किस उपसर्ग का जो वो प्रयोग हुआ है? तो देखिए स्वागत में आपका सु शब्द का, सु का जो उपसर्ग का है वो प्रयोग किया गया है, तो ऑप्शन ए सु आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से वाक्यांश एवं उसके सही एक शब्द की दृष्टि से असंगत विकल्प को जो है वो चयन करना है। तो देखिए गायों को पालन पालने वाला यानी गायों को रखने वाला या फिर पालने वाले को जो है ये आपका गोपाल कहा जाता है, तो ये आपका सही है। गोद लिया गया पुत्र वाक्य के लिए एक शब्द, तो देखिए गोद लिया गया पुत्र को जो है ये आपका दत्तक कहा जाता है, तो ये भी आपका सही मिलान किया गया है। किए गए उपकार उपकार को मानने वाला, तो देखिए किए गए उपकार को मानने वाला को जो ये कृतज्ञ कहा जाता है। लेकिन जब आप ऑप्शन ए को देखोगे ना, बिना सोचे विचारे किए गया विश्वास को, ये आपका अविश्वास जो है वो दिया गया है। तो देखिए बिना सोचे विचारे किया गया विश्वास को जो है इसे अंधविश्वास जो है वो कहा जाता है, ना कि अविश्वास कहा जाता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गुजरात में नवीन कॉप मृदा को जो है ये किस नाम से जो वो जानते हैं। तो देखिए मिट्टी जो आपका दो प्रकार की होती है, जिसे पुरानी जलोढ़ मृदा को जो है ये आपका भांगर के नाम से जाना जाता है, और नवीन जो जलोढ़ मृदा होता है ना इसे जो है खादर के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन में आपका खादर कहीं भी नहीं दिया गया है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि इसका जिसको भी आंसर पता है वो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। अगर खादर ऑप्शन में रहता तो खादर जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होता। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से कौन सी कंपनी जो है ओएनजीसी और इसकी अपतटीय संक्रियाओं के लिए हेलीकॉप्टर की सेवाएं जो वो प्रदान करती है। तो ये आपका पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड जो वो प्रदान करता है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में जो है जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। तो देखिए बिहार राज्य का जो जनसंख्या घनत्व रहा था ना वो सबसे अधिक रहा था। कितना रहा था? तो एक आपका 1106 प्रति वर्ग किलोमीटर रहा था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। ओवरऑल अगर पूछ ले तो देखिए केंद्र पर, केंद्र शासित प्रदेश और राज्य में जो है ये आपका दिल्ली का जनसंख्या घनत्व जो है ये सबसे ज़्यादा रहा था, और भारत का जनसंख्या घनत्व ये जो है कितना रहा था? तो ये आपका तीन सौ बिरासी प्रति वर्ग किलोमीटर रहा था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और सबसे कम अगर पूछा जाए तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश का रहा था। कितना रहा था? तो ये सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर रहा था। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारतीय वायुसेना के अभ्यास गणक गगन शक्ति 2024 का जो आयोजन है ना ये कहाँ पर किया गया था? तो देखिए गगन शक्ति 2024 का जो आयोजन है ना ये राजस्थान राज्य में किया गया था, और ये मैंने आपको करंट अफेयर्स में बताया था। तो देखिए मैं जितने भी वीडियो आपको प्रोवाइड करता हूँ यहाँ से लगभग जो है आपके एटी परसेंट प्रश्न जो है वो पूछे गए हैं। तो ऑप्शन ए राजस्थान आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि Bihar state power transmission company limited ने तीसरे एलडीसी उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 में जो है ये किस श्रेणी में जो वो जीत हासिल की है? तो ये जो आपका medium load dispatch dispatch centre में जो ये आपका जीत हासिल जो वो किया है। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि लीची पर राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ये आपका मुजफ्फरपुर जिले में स्थित है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर ये प्रश्न नहीं आया था, तो देखिए मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ कि ये जो आपका गया या फिर औरंगाबाद जिले का प्रश्न है, तो आप इसे जरूर देख लीजिए जिनका भी आगे आने वाले शिफ्टों में एग्जाम है, किस प्रकार से आपका टफ क्वेश्चन जो है वो पूछा जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा कारक जो है जनसंख्या की गुणवत्ता को जो वो निर्धारित नहीं करता है? तो देखिए लिटरेसी रेट, इसके अलावा जो है आपका जीवन प्रत्यास्था और लोगों द्वारा अर्जित कौशल निर्माण, ये सभी जो आपके जनसंख्या की गुणवत्ता को जो वो निर्धारित करता है, लेकिन ये जो आपका मुद्रास्फीति यानी इन्फ्लेशन जो है ये जनसंख्या की गुणवत्ता को जो है ये निर्धारित नहीं करता है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्न में से कौन जो है कौन सा गैर बाजार क्रियाओं का जो है उदाहरण नहीं है। तो देखिए राम के पास एक गाय है और उसका दूध वह स्वयं उप, जो उपयोग करता है, ये जो आपका गैर बाजार क्रियाओं का जो एक उदाहरण नहीं है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। आप बाकी ऑप्शन भी जो वो देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि बहुराष्ट्रीय निगमों की स्थिति कौन सा सही नहीं है। तो देखिए बहुराष्ट्रीय निगमों का जो स्थिति है ना, ये आपका वस्तु व सेवाओं का विश्व स्तर पर उत्पादन नहीं किया जाता है, ये जो आपका सही जो है वो नहीं दिया गया है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर इंग्लिश से आता है कि honesty is an example of, ये जो है किसका नाउन का प्रकार है। तो देखिए ये जो आपका ऑनेस्टी है ना, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन का जो वो उदाहरण है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि identify the adjective in the following sentence, यानी ऑल मैन मस्ट डाई, इसमें जो आपको एडजेक्टिव जो है वो चूज करना था। तो देखिए ऑल मैन मस्ट डाई, ये जो आपका ऑल है ना, ये आपका एडजेक्टिव है, तो ऑप्शन सी ऑल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि choose the correct word from the option which is made of using prefix a, यानी प्रीफिक्स ए से आपका कौन सा शब्द बनाया गया है। तो ये जो आपका अवेक है ना, ये आपका ए से जो है वो प्रीफिक्स जो है वो बनाया गया है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि वह स्थान जहाँ शुक्राणु का अंड से सामना होता है। तो देखिए ये जो आपका ओविडक्ट है ना, यानी ड्यू वाहिनी जो है, इसमें जो आपका शुक्राणु का अंड से जो वो सामना होता है, तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि मानव शरीर का मुख्य समन्वय जो केंद्र है ये कहाँ पर होता है, तो ये आपका मस्तिष्क में होता है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि कठोर कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ कंकाल, ये जो है किसका गुण है, तो ये आपका जो है इकाइनोडर्मेटा, यानी ऑप्शन डी इकाइनोडर्मेटा का जो है ये आपका गुण है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है लिम्फ यानी लसिका के संदर्भ में जो वो गलत दिया गया है। तो देखिए जब आप सारे ऑप्शन को पढ़ोगे तो लसिका आंत्र से पाचित व अवशोषित अमीनो अम्ल का जो है वो परिवहन करती है, ये जो आपका लिम्फ के संदर्भ में जो वो गलत दिया गया है, तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगा उनका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है fifty four number, a diverging mirror is, यानी जो एक आपका अपसारी दर्पण होता है ना, ये कौन सा दर्पण होता है, तो देखिए एक उत्तल दर्पण को जो है ये आपका अपसारी दर्पण जो वो कहा जाता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि यदि एक वस्तु का द्रव्यमान चार गुना होता है तथा इसका वेग जो वो आधा हो जाता है तो वस्तु का जो संवेग होगा ये कितना होगा। तो देखिए संवेग का आप उदाहरण फार्मूला जानते होंगे, पी इक्वल टू क्या होता है, तो एम जी एच इसका जो है वो फार्मूला होता है। अब जब द्रव्यमान चार गुना होगा और इसका वेग जब आधा हो जाएगा ना, तो वस्तु का जो संवेग होगा ये आपका दुगुना होगा, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि विद्युत उप सॉरी विद्युत उपकरणों को अतिभारण के कारण लघु पतन से सुरक्षित रखने के लिए जो है सबसे महत्वपूर्ण सुरक्षा विधि जो है ये कौन सा है? तो देखिए सबसे जो महत्वपूर्ण सुरक्षा विधि है ना ये आपका फ्यूज़ का उपयोग है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका जो है रिक्त स्थानों को जो वो पूर्ति करना था, जहाँ पर बिहार में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, राष्ट्रीय पार्क और टाइगर रिजर्व कितने हैं। तो देखिए बिहार में आपके तेरह वन्य जीव अभ्यारण्य हैं और राष्ट्रीय पार्क और टाइगर रिजर्व जो वो आपके एक एक हैं। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता था कि मैच द फॉलोइंग जो आपका फिर आपका सूची एक को जो है सूची दो से जो वो मिलान करना था, जहाँ पर सूची एक में जो है आपका मिट्टी का जो वो नाम दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका सबसे पहले वो जो आपका भावर दिया गया था। तो देखिए छिद्रपूर्ण को जो है ये आपका भावर जो है वो कहा जाता है। तराई की बात कर ले तो देखिए ये जो आपका तराई है ना ये घने जंगल और वन्य प्राणियों वाला क्षेत्र में जो है ये पाया जाता है। वहीं अगर भांगर की बात कर ले तो देखिए पुराने जलोढ़ मिट्टी को जो है ये आपका भांगर कहा जाता है और खादर जो है ये आपके युवा निक्षेप को जो है ये आपका खादर जो है वो कहा जाता है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका फिर से मैच द फॉलोइंग था, जहाँ पर एक तरफ आपका नदी का नाम दे दिया गया था और एक तरफ जो उसकी सहायक नदियों का नाम जो है वो दिया गया था। तो देखिए अगर गोदावरी जो है ये किसकी सहायक नदी है, तो देखिए ये जो आपका गोदावरी है ना ये आपका वेन गंगा की जो वो सहायक नदी है। गंगा की बात कर ले तो देखिए गंगा की सहायक नदी कौन सी है, तो देखिए गंगा की जो आपका सहायक नदी है ना ये आपका कोसी नदी जो है ये आपका गंगा नदी की जो है वो सहायक नदी है। कृष्णा की बात कर ले तो ये आपका कोयना नदी की जो है वो सहायक नदी है, सॉरी कोयना नदी जो कृष्णा नदी का जो सहायक नदी है आपका कोयना नदी है। और कावेरी नदी की जो सहायक नदी है ये आपका अमरावती है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर कि निम्न में से कौन सा खनिज जो है मोनोजाइट रेत में मिलता है, तो देखिए ये जो आपका थोरियम खनिज है ना ये आपका मोनोजाइट रेत में मिलता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका इंग्लिश से प्रश्न आया था जहां पर आपको जो है the teacher teaches the students, इसको जो है पैसिव वॉइस में जो है वो चेंज करना था। आ, तो देखिए the teacher teaches the students, इसका जो सही पैसिव वॉइस होगा ना वो आपका the students are taught by the teacher, option A जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर इंग्लिश से फिर से आपका आया था, जहाँ पर जो आपका अंडरलाइन जो वर्ड किया गया ना उसमें जो आपको अपोजिट वर्ड जो वो चूज करना था। तो देखिए I was deeply affected by his urban behaviour, तो देखिए अर्बन बिहेवियर का जो सही आपका होगा ना वो आपका र्यूड होगा, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका मैथ से प्रश्न आया था कि दो संख्याएं जिनका योग 28 है और गुणनफल एक सौ सतासी है वे कौन सी जो है वो संख्याएं होगी। तो देखिए 11 का जो योग होगा वो 28 है और इसका जो गुणनफल 17 का जो गुणनफल होगा वो आपका एक सौ सतासी होगा, तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया ग्यारह सत्रह उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैथ से आया था जिसमें बताना था कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है आपका सही जो है वो दिया गया है। तो देखिए वृत्त के बाहर स्थित किसी बिंदु से जाने वाली वृत्त पर जो है एक और केवल एक स्पर्श रेखा है, तो ये तो आपका कथन जो वो गलत दिया गया है। बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई जो वो बराबर होती है, तो ये कथन तो आपका सही दिया गया है, यानी कथन दो आपका सत्य दिया गया और कथन एक जो है वो आपका सत्य दिया गया है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि किसमें जो है एस विष तथा दवाओं को निराविषीकरण करने के लिए जो है ये महत्वपूर्ण भूमिका जो वो निभाता है। तो देखिए यकृत कोशिकाओं में एस विष तथा दवाओं को निराशी निराविषीकरण करने के लिए जो है ये महत्वपूर्ण भूमिका जो वो निभाता है, तो यकृत कोशिकाएं, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका साइंस से प्रश्न आया था, जहाँ पे एक कॉलम एक और कॉलम दो दिया गया था। तो देखिए कॉलम एक में आपका दिया गया था कि द्रव्य संयोजी ऊतक कौन से हैं, तो देखिए जो आपके द्रव्य संयोजी ऊतक है ना, ये आपका रक्त हो जाएगा, ब्लड हो जाएगा, तो ऑप्शन वन का आपका थ्री चला जाएगा। उपकला ऊतक की बात करें तो देखिए उपकला ऊतक जो ये आपका त्वचा हो जाएगा, यानी ऑप्शन टू का टू ही आपका सही होगा। जोड़ों की सतह की बात कर ले तो ये जो आपका उपास्थि हो जाएगा और तंत्रिका के ऊतक जो है ये आपके स्पाइनल कॉर्ड हो जाएंगे, तो थ्री टू फोर और वन, यानी ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका जो है एक साइंस से फिर आपका प्रश्न आया था, यह सिद्ध करने के लिए जीवन की उत्पत्ति कार्बनिक अणुओं से हुई है। मिलर और यूरो द्वारा एक प्रयोग किया गया था, उन्होंने जो है कौन सी गैस ली थी? तो देखिए मिलर और यूरो द्वारा जो गैस लिया गया था ना वो आपका इथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन गैस जो वो लिया गया था, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फिर से जो वो आपका जो है मैथ्स से जो वो प्रश्न आ गया था, सॉरी आपका साइंस से न्यूमेरिकल था, तो आप इसे जो वो सॉल्व कर लीजिएगा, सॉल्व करके आंसर जो वो कमेंट जरूर कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को छः बराबर भागों में जो वो काटा जाता है, इन टुकड़ों को फिर जो है वो परा पार्श्व कर्व यानी समांतर में संयोजित कर देते हैं। यदि इस संयोजन का तुल्य प्रतिरोध आर है तो आर बटे आर डैश का अनुपात जो है वो कितना होगा? तो देखिए इसका जो मान होगा वो आपका 36 होगा, तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से किस माध्यम में जो है ध्वनि सबसे तेज जो है वो गति से चलती है। तो देखिए ये जो आपका स्टील होता है ना, यहाँ पर ध्वनि जो है वो सबसे तेज गति से जो वो चलता है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि कौन सी नदी जो है दक्षिण गंगा के नाम से भी जानी जाती है। तो देखिए दक्षिण गंगा के नाम से जो है ये आपका गोदावरी नदी को जाना जाता है, और दक्षिण की गंगा अगर रहे तो ये आपका कावेरी नदी को जाना जाता है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका फिर से जो वो सही सुमेलित करना था, जहाँ पे कॉलम एक और कॉलम दो जो है वो दिए गए थे। कॉलम एक तरफ जो आपके वन्य जीव अभ्यारण्य का नाम दिया गया था और कॉलम दो में जो उनका राज्य जो है वो दिया गया था। तो देखिए कोयना जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ये किस राज्य में है, तो ये आपका महाराष्ट्र राज्य में है।
इंतु रंगरम की बात कर ले तो देखिए इतु रंगरम जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ना, ये आपका तेलंगाना राज्य में है। सरिस्का की बात कर ले तो देखिए सरिस्का जो है ये आपका राजस्थान राज्य में है। चंद्रप्रभा की बात कर ले तो ये जो आपका उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता कि बिहार में जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था उस समय जो बिहार राज्य के राज्यपाल थे ना, ये कौन थे? तो देखिए बिहार में पहली बार जब आपका राष्ट्रपति शासन लगाया गया था उस समय जो आपके बिहार के राज्यपाल थे ना, ये आपके नित्यानंद कानूनगो थे। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगा उनका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका जो है निम्नलिखित में से आपका गठन गलत कथन जो वो चुनना था। तो देखिए अगर पहले कथन देखें तो देखिए बिहार विधान परिषद सचिवालय उन्नीस सौ बावन से कार्य कर रहा है, तो ये तो आपका जो वो सही जो है वो स्टेटमेंट दिया गया है। आज़ादी से पूर्व राय बहादुर सतीश चंद्र सिन्हा जो है बिहार विधान परिषद के पहले अध्यक्ष थे, तो ये भी कथन आपका जो वो सही दिया गया है। भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत बिहार को पूर्ण राज्य का जो दर्जा वो 1936 में मिला था, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा, ये स्टेटमेंट जो आपका गलत दिया गया है, क्योंकि भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत जो है बिहार के पूर्ण राज्य का दर्जा जो वो दिया गया था, तो यहाँ पर 1935 नहीं 1919 दिया गया है, इसलिए ऑप्शन सी जो आपका गलत जो वो दिया गया है। अगर ऑप्शन डी को देखें तो 1917 में बिहार और उड़ीसा को संयुक्त रूप से जो है राज्यपाल प्रति प्रति जो वो कहा जाता था, तो देखिए ये भी आपका स्टेटमेंट जो वो सही दिया गया है, तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि लार्ड से उसी प्रकार का संबंध थे जिस प्रकार मध्यकालीन समय में लार्ड राजा से जो वो संबंध रखते थे। तो देखिए ये जो आपका सामंत यानी जो नाइट थे ना, ये लार्ड से उसी प्रकार का संबंध थे जिस प्रकार मध्यकालीन समय में जो है लार्ड राजा से जो वो संबंध थे। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि पीलीबंगा पुरातत्व स्थल जो है ये किस भारतीय राज्य में स्थित है? तो देखिए कालीबंगा के बारे में आप जानते होंगे, तो देखिए पीलीबंगा और कालीबंगा ये जो पुरातत्व स्थल है ना, ये आपके राजस्थान राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि शेख निजामुद्दीन औलिया की जो दरगाह है ना, ये कहाँ पर स्थित है? तो देखिए शेख निजामुद्दीन औलिया का जो दरगाह दरगाह है ना, ये आपका मियासपुर में स्थित है, सॉरी गियासपुर में स्थित है। तो ऑप्शन सी गियासपुर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि इसरो का मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र ये जो है किस शहर में स्थित है? तो देखिए इसरो का जो मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र है ना, ये आपका बेंगलुरु में स्थित है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो एक मिश्रण है? तो देखिए ये जो आपका वायु यानी एयर जो है ना, एक आपका जो है ये मिश्रण है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि which one of the following represents metals in decreasing order of reactivity, यानी निम्नलिखित में से कौन सा धातु की जो है अभिक्रियाशीलता के घटते क्रम को जो वो सही निरूपण किया गया है। तो देखिए पोटेशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और कॉपर, ये जो आपका अभिक्रियाशीलता में जो है घटते क्रम का जो वो सही निरूपण जो वो किया गया है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका एक मैथ से प्रश्न आया था, इक्वेशन आपका दिया गया था A X square plus B X plus C equal to zero.
into quadratic equation then A can not be, यानी यहाँ पर जो ए का मान जो वो कौन नहीं हो सकता है। तो देखिए ए का मान आपका जीरो जो वो कभी भी नहीं हो सकता है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। फिर आपका जो मैथ से प्रश्न था तो आप ये जो है सॉल्व करके आंसर जो वो जरूर कमेंट करके बता दीजिएगा कि 85 का जो वो कितना आंसर होगा। मैं इसको सॉल्व नहीं किया हूँ। नेक्स्ट आपका फिर से एक मैथ से प्रश्न आया था, tan equal to one by two दिया हुआ था, then the value of cos A का जो वो वैल्यू जो आपसे पूछा गया था, तो tan equal A tan equal to क्या होता है तो, तो पी बाई बी होता है, और कॉस इक्वल टू क्या होता है तो बी बाई एच होता है। यानी टेन ए में पी का वैल्यू आपका कितना दिया हुआ, यानी परपेंडिकुलर का जो मान है वो आपका वन दिया गया है, और बेस का जो मान है वो आपका टू दिया गया है। तो देखिए बेस कॉस ए का मतलब क्या होता है तो बी बाई एच होता है, यानी बी जो हमारा होगा वो कितना होगा तो टू हो जाएगा, और एच यानी हाइपोटेनियस जो वो कैसे निकालते हैं तो अंडर रूट करके स्क्वायर करके जो है हाइपोटेनियस को जो वो निकालते हैं। तो देखिए टू रूट फाइव मैंने इसको सॉल्व कर लिया, ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि टेनिस कोर्ट में 20 जून सत्रह सौ नवासी को जमा हुए तीसरे एस्टेट का नेतृत्व जो है ये किसके द्वारा जो वो किया गया था। तो देखिए इसका जो नेतृत्व है ना ये आपका मिराबो और ओबेसिए के द्वारा ओबेसिए के द्वारा जो वो नेतृत्व जो वो किया गया था। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हेनरी कोर्ट के किस आविष्कार से जो है शुद्ध और अच्छा लोहा बनाना जो वो संभव हुआ है। तो ये जो आपका पडलिंग यानी संडोलन के आविष्कार से जो है ये आपका शुद्ध और अच्छा लोहा बनाना जो वो संभव हुआ है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने विभाजन का दिन 16 अक्टूबर 1905 को किस दिवस के रूप में मनाने का आह्वान जो है वो किया था। तो ये राखी दिवस जो है मनाने का आह्वान जो है वो किया था। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि किस वर्ष में बिहार का राज्य का दर्जा मिला और पटना जो वो राजधानी बनी थी। तो देखिए वर्ष 1936 में जो है बिहार एक बिहार को जो है राज्य का दर्जा मिला था और पटना जो वो राजधानी बनी थी। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि जल के अणु में बंध की जो प्रकृति होती है वो कैसी होती है। तो देखिए nature of bond in water molecule, ये जो आपका कोवैलेंट बॉन्ड यानी सहसंयोजिक आबंध जो वो होता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि सी सिक्स एच फोर्टीन के लिए जो है आपका जो है आ, कितने स्ट्रक्चरल आइसोमर जो वो होते हैं। तो देखिए सी सिक्स एच फोर्टीन के लिए जो संरचनात्मक स्वभाव की जो संख्या होगी ना वो आपका पाँच होगा। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि अल्फा कण जो है ये क्या है। तो देखिए अल्फा कण की बात कर ले तो ये जो आपका क्या होगा तो a double charged helium ion यानी दिवाशेषित हीलियम आयन है। तो दिवावेशित हीलियम आयन ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि वह फील्ड जो तालिका यानी टेबल में रिकॉर्ड्स की विशिष्ट रूप के को जो है वो पहचानती है उसे क्या कहा जाता है। तो देखिए टेबल में रिकॉर्ड्स को विशिष्ट रूप से जो पहचानता है ना उसे प्राइमरी की जो है वो कहा जाता है। तो ऑप्शन ए प्राइमरी की आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका फिर एक कंप्यूटर से प्रश्न आया था कि कंप्यूटर में इनपुट प्रोसेसिंग व आउटपुट डिवाइसों को जोड़ने का जो कार्य है किसके द्वारा किया जाता है, तो ये आपका मदरबोर्ड के द्वारा जो वो किया जाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में जो है वनों का प्रशासनिक वर्ग जो है वो नहीं है। तो देखिए वनों के अगर प्रशासनिक वर्ग की बात कर ले तो ये आपका जो है संरक्षित वन, राज्य वन और अविग-, अविगीकृत वन, ये सभी जो आपके प्रशासनिक व-, वर्ग में आते हैं। लेकिन ये जो आपका आरक्षित वन है ना, ये आपका भारत में वनों का जो है प्रशासनिक वन वर्ग जो है वो नहीं है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि भारतीय नौसेना एवं आईएएफ में अप्रैल 2024 में शामिल मिसाइल का नाम जो वो क्या था, तो यह आपका रैम्पेज था। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि who is the author book titled the conspiracy to, यहाँ पर क्या है oust free, oust from the presidency, ये पुस्तक जो ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो देखिए the conspiracy to oust me from the जो आपका प्रेसिडेंसी, ये जो पुस्तक है ना ये आपके, उम, गोताबा, गोताबे राजपक्षे के द्वारा जो वो लिखा गया है। तो गोटाबया राजपक्षे आपका ऑप्शन डी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है कि फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से वर्ष 2024 में जो है किसे सम्मानित किया गया है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि फ्रांस का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है ना, इसका नाम आपको ध्यान में रखना है द लीजन ऑफ ऑनर। ये जो है आपके भारतीय लेखक और सांसद शशि थरूर को जो है ये आपका 2024 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से जो वो सम्मानित किया गया है। तो ऑप्शन ए शशि थरूर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सी मिसाइल जो है एंटी टैंक मिसाइल है। तो देखिए ये जो आपका नाग है ना, ये आपका एंटी टैंक मिसाइल है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो देखिए सभी 100 क्वेश्चनों का जो है मैंने आपको 100% एक्यूरेट आंसर दिया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और देखिए मैं आगे जिनका भी एग्जाम है तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको डेली बेस पे जो है दो वीडियो जो है यहाँ प्रोवाइड किए जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.